हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सुशील और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल फिजिक्स अड्डा सुशील साहू। बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं most important question from light reflection and refraction. ठीक है, आप सभी लोगों ने चैप्टर को रीड कर लिया होगा, पढ़ कर पढ़ लिया होगा, समझ लिया होगा। आज कुछ क्वेश्चन आपके सामने हम रखेंगे, आप वीडियो पॉज कर करके उन क्वेश्चंस का आंसर देने की कोशिश करिएगा। अगर आप दे लेते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फाइनली मैं आपको बताऊंगा। ये बहुत ही most important question है, छठे हुए क्वेश्चन है, जो कि कह सकते हैं कि नीट और जे डबल ई के फाउंडेशन लेवल के क्वेश्चन है। चलिए बात करते हैं, बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए क्वेश्चन है बड़ा कंफ्यूजिंग है, लाइट ट्रेवल्स फास्टेस्ट इन। अब आपने पढ़ा होगा कि वैक्यूम, एयर, इन दोनों छोड़ दीजिए, वैक्यूम और एयर में लगभग आप स्पीड मान के चलते हैं थ्री इंटू टेन की पावर एट। अब जरा ये बताइए कि वैक्यूम में ज़्यादा तेज चलेगा या एयर में ज़्यादा तेज चलेगा? आपका आंसर होगा सर दोनों में बराबर चलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। असल में लाइट की स्पीड वैक्यूम में ज़्यादा है, एयर में कम है, क्योंकि वैक्यूम का मतलब कुछ नहीं, लाइट को चलने के लिए एकदम रास्ता खाली, और एयर का मतलब एयर के कुछ ना कुछ में पार्टिकल होंगे, ऑक्सीजन होंगे, नाइट्रोजन होंगे, कुछ ना कुछ, है ना। तो किसमें ज़्यादा तेज चलेगी? वैक्यूम में। ठीक, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। क्या है, व्हेन ए लाइट रे हाँ travels from water to glass, है ना, वाटर से ग्लास में जाती है तो ये क्या होगी? अब देखिए ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूं, आप इसका आंसर बताइए। ऑप्शन वही है कि बेंड्स किधर होगी, है ना। मान लीजिए कि ये आपका है वाटर और ये आपका है ग्लास, लाइट रे ऐसे आ रही है, है ना, इसमें से इसमें। अब ये यहाँ पे नॉर्मल होगा, तो इस नॉर्मल की तरफ बेंड होगी या दूर जाएगी, है ना। चार ऑप्शन है, टुवर्ड्स नॉर्मल, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टुवर्ड्स नॉर्मल, फिर यहाँ से अवे नॉर्मल, है ना, फिर है नाइदर टुवर्ड्स नॉर अवे, मतलब सीधे जाएगी, मतलब जैसे आ रही वैसे जाएगी। तीसरे ऑप्शन में है neither, neither, neither towards nor away. अब फोर्थ वाला ऑप्शन है कैनॉट से, फोर्थ वाला ऑप्शन है कैनॉट से। अब आप बताइए सही कौन सा होगा। ठीक, आप सभी लोग को आंसर पता भी चल गया होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि जब भी ये वाटर क्या है, रेयरर है, आपको मालूम है वाटर रेयरर है, ठीक, ग्लास डेंसर है, तो रेयरर से डेंसर जाएगी तो ये बेंड टुवर्ड द नॉर्मल हो जाएगी, ठीक, यानी ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा, ठीक। बहुत सिंपल सी बात है कि अब आप पूछेंगे कि सर हम ये कैसे जाने कि रेयरर कब है, डेंसर कब है, तो यार बहुत सीधी सी बात बताऊं, जो जितना भारी होता है, है ना, वो भारी जितना होता है वो क्या होता है, डेंसर होता है, और जो हल्का होता है वो क्या होता है, रेयरर होता है। तो जरा बताओ पानी और ग्लास में कौन भारी है? ग्लास भारी है तो यही डेंसर है, ठीक, क्लियर हो गया। मैंने तो ऐसे ही सीखा। आ गया ये refractive index of glass with respect to air. अब देखो इसको लिखने का तरीका आपने देखा होगा कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को एन से शो करते हैं, ठीक, फिर विद रिस्पेक्ट टू, जिसके रिस्पेक्ट में होता है उसको ऊपर लिखते हैं, और जिसका होता है, किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास, उसको हम नीचे लिख देते हैं। ये तरीका होता है, इसको आप समझ लीजिए, नहीं समझे फिर से बता देता हूँ। विद रिस्पेक्ट वाले को यहाँ लिखते हैं, ठीक, विद रिस्पेक्ट टू एयर, है ना, और जिसका होता है उसको ये लिखते हैं, जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास, तो ग्लास को आप यहाँ लिखेंगे और विद रिस्पेक्ट अगर एयर है तो उसको ऊपर लिख देंगे। इतना ये नो, ये नोटेशन समझ में आ गया होगा, ठीक। Three by two, what is the refractive index of air. अब देखो एयर का पूछ रहा है, सॉरी ये गलत हो गया हमारा, एयर का पूछ रहा है ग्लास के रिस्पेक्ट में, ठीक, तो इसको आप उल्टा कर दीजिए बस, इसमें और कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मारना, सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक। आगे देखिए, focal length of lens depends on, चार ऑप्शन आपको हम दे रहे हैं। फोकल लेंथ किस पर डिपेंड करती है? पहली चीज, पहला ऑप्शन है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पर, दूसरा ऑप्शन है इमेज डिस्टेंस पर, तीसरा ऑप्शन है इमेज डिस्टेंस के बाद तीसरा ऑप्शन है आपका nature of material, nature of material, and last, ठीक है, लास्ट ऑप्शन है आपका नन ऑफ दीज। बताइए, सोचिए, फोकल लेंथ किस पे डिपेंड करती है? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पर, इमेज डिस्टेंस पर कि नेचर ऑफ मटेरियल पर? सोच के बताइए। यार ऑब्वियस सी बात है, हमारा ये तो ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इमेज डिस्टेंस से कोई मतलब ही नहीं है। हमें मेन मतलब किससे? नेचर ऑफ मटेरियल से, कि मटेरियल कैसा है, तभी तो उस, उस, उस पर जो भाई फोकल लेंथ की डेफिनेशन क्या होती है, ठीक, ऐसे मान लो आ रही है कोई लाइट रे, ठीक, आफ्टर रिफ्रैक्शन जहाँ से जाती है उसकी फोकल लेंथ कहते हैं। तो ये जिसका मटेरियल होगा उस, उसी हिसाब से तो, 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 तो ये चीज़ डिसाइड होगी, जैसे मटेरियल जै, जै, जैसा होगा तो किस पे डिपेंड करेगी, मटेरियल पे। चलिए आगे देखते हैं। Power of a convex lens of focal length 50 centimetre. अरे भाई फोकल लेंथ कितनी है, ठीक, कॉन्वेक्स कितनी है, 50 सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए अब बताइए ये 50 पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा?
कॉनकेव याद रखिए, कॉनकेव क्या याद रखेंगे हम? कॉनकेव याद रखेंगे। देखो अब मैं आपको बता देता हूँ, प्लस माइनस में हमेशा आप गलती करते हैं, आज के बाद कभी नहीं बोलेंगे, ठीक। कॉनकेव चाहे मिरर हो चाहे कॉनकेव लेंस हो, इसकी जो फोकल लेंथ होती है वो क्या होती है? निगेटिव होती है, ठीक। तो जाहिर सी बात है इसका उल्टा क्या होगा? कॉनकेव का उल्टा क्या होगा? कॉन्वेक्स, तो इसकी पॉजिटिव आ जाएगी, ठीक, कभी नहीं भूलेंगे आप। तो इसकी पावर क्या होगी? One upon F with sign, okay. तो वन अपॉन एफ, लेकिन ये क्या होता है? इन मीटर होता है, क्लियर। तो यहाँ पे फिफ्टी अपॉन हंड्रेड, तो इसको पलट दीजिए, ठीक, सौ ऊपर पचास नीचे आ जाएगा, दो आ जाएगा, और आंसर डायोप्टर में रखते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल था, बस इसमें ये ध्यान रखना था, अक्सर हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यार इसको मैंने ऐसे याद रखा कि केव, केव मतलब होता है गुफा, क्या होता है? गुफा, शेर रहता है केव में, ठीक। तो माइनस चीज है ना, शेर क्या है? माइनस, ऐसे करके आप कुछ बना के याद रख लीजिए कि गु-, गुफा में माइनस के सारे साइन रखे हैं, केव में केव मतलब माइनस, केव मतलब माइनस, तो वैक्स फिर आपका आ गया, दूसरा इसका अपोजिट हो जाएगा, एक माइनस दूसरा प्लस हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, what is the cause of refraction of light. यार क्यों लाइट रिफ्लेक्ट होती है बताओ, ठीक, क्योंकि लाइट की स्पीड अलग-अलग मीडियम में अलग-अलग होती है, ठीक। जैसे मान लो ये लाइट आ रही है एयर से, अगर यहाँ भी एयर होती तो कोई दिक्कत नहीं है, अपना रास्ता नहीं बदलती, लेकिन अब मान लो कि यहाँ पे एयर है और यहाँ पे ग्लास आ गया तो इसको अपना रास्ता बदलना पड़ेगा, ठीक। तो मतलब कॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या है? Speed of light is different in different medium, ठीक, अलग-अलग मीडियम में लाइट की स्पीड अलग-अलग है। आगे देखिए, how is the speed of light in a medium related to refractive index. तो यार देखो सिंपल सी बात है, फॉर्मूला आपने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का पढ़ा है, सी अपॉन वी, तो ये तो कांस्टेंट ही है, ये क्या है? कांस्टेंट है, तो बचा क्या? ठीक, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और स्पीड। तो क्या पूछा? स्पीड ऑफ लाइट, तो स्पीड ऑफ लाइट इधर ले आइए, ठीक, तो ये क्या हो जाएगा? सी अपॉन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो जब सी कांस्टेंट है तो ये इसके प्रोपोर्शनल हो गया, यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होगा तो स्पीड कम होगी, क्लियर है। तो मतलब क्या है? Inversely proportional, speed is inversely proportional to refractive index, सीधी सी बात, ठीक, क्लियर है। आगे देखिए, in which medium speed of light is lower, glass और वाटर। अब फिर देखो, ये हो गया आपका ग्लास, ये हो गया वाटर। अब रेयरर कौन सा है? वाटर है, ठीक, इसमें तेज चलेगी, लेकिन पूछा कि धीमे किसमें चलेगी? ग्लास में। तो आपका लोअर में आप क्या बताओगे?
इसका आंसर ग्लास हो जाएगा कि स्पीड ऑफ लाइट ग्लास में कम है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। कह रहा है is it possible that a convergent lens is one medium become divergent when placed in other medium. Convergent lens को अगर किसी दूसरे मीडियम पर जाए डाइवर्जेंट हो जाएगा? यस, बिल्कुल पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हो जाएगा तो ये बदल हो सकता है। क्लियर है? When the refractive index of medium is greater than refractive, refractive index of material of the lens. ठीक है, यस, इट इज पॉसिबल। ओके, आगे देखते हैं हम। ठीक, ये इसमें पूछ रहा है किस वाले में, दो डायग्राम है ए और बी। ठीक, ये आपका ऑब्जेक्ट है, या यहाँ आपकी इमेज है, फिर यहाँ ये ऑब्जेक्ट है, ये इमेज है। ठीक, ओ फॉर ऑब्जेक्ट। मैग्निफिकेशन किसमें पॉजिटिव है? तो यार इसमें इन्वर्टेड इमेज है, इन्वर्टेड इमेज में निगेटिव होता है मैग्निफिकेशन। ठीक, ए वाले में निगेटिव है, बी वाले में देखो जिधर ऑब्जेक्ट है उधर ही इमेज बना है। ठीक, आपको पढ़ाया गया होगा, तो ये क्या होगा? पॉजिटिव होगा। ओके, तो इसका आंसर क्या होगा? बी होगा। आई होप सबको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आ गया है, ठीक, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन दबा लें। इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं मैं अगले पार्ट में आपको दे दूंगा, ठीक, जिससे आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा। ये सारे के सारे क्वेश्चन एनटीएससी लेवल के हैं और आपको बहुत अच्छा ये मतलब सारे क्वेश्चन में आपको लगता है आंसर ये होगा, नहीं ये होगा, नहीं ये होगा, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनर ऐसे ही क्वेश्चन फ्रेम कर सक-, करता है जिससे आप वहाँ पर अगर आपका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर होगा तो फिर आप नहीं लगा पाएंगे। ठीक, तो ठीक है, चलिए, थैंक यू वेरी मच।